अलो स्टुडेंट्स हाव और यू ओप यूर दूइंग वैल आम रहूल बतनागर वालकम टुमाई यूट्यूब चैनल आज का हमारा ये वीडियो पैटी कैश्बुक के उपर रहेगा उमीद करता हूं इससे पहले जो हमारे वीडियो रहे हैं सिंगल कॉलम कैश्बुक और दूबल कॉलम कैश्बुक वह आपने अच्छे से देखें होंगे और समझें होंगे आज हम करेंगे पैटी कैश्बुक को हम अच्छे से समझेंगे इस्टूजेंट्स कि तटम पैटी इस ड्राइव फ्रेंच वर्ड वो वर्ड था पैटिट इसका मतलब होता था स्मॉल एंड पैटी कैश्बुक इस ए सबसीटरी बुक विछ यूज़ फॉर रिकॉर्डिंग पैटी कैश्बुक अक्ष्पेंसे विए उस्पेंसे इंवाल्विंग स्मॉल अमॉंट मतलब जड़ छोटे छोटे अमॉंट के expenses हैं लेकिन वो expenses quantity में बहुत जादा होते हैं उनको एक अलग से book maintain की जाती है subsidiary book होती है वो भी उस book का नाम होता है patty cash book cash book भी बनाई जाती है cash book के अलावा ये patty cash book बनाई जाती है usually क्या होता है जो large size organization बड़े organization जिनके पास manpower बहुत जादा है यह की छट के नीचे पचास सॉल देर सो लोग काम कर रहे हैं वहां पर छोटे छोटे खर्चे बहुत होते हैं डे टूडे expenses to run the office बहुत जादा होते हैं किस तरह का expenses होते हैं स्टाफ को stationary चाहिए प्रिंटर के लिए रिम चाहिए पैंसिल चाहिए एरेजर चाहिए पैन चाहिए तिर स्पीड पोस्ट करना है पोस्टेज स्टैम्स हैं entertainment के खर्चे हैं माल लीजिए आपके office में auditors आते हैं आप उनको चाय पानी प्लाते हैं बाहर से लाते हैं समोसा लाते हैं या company का CEO आ जाता है गैस आजाता है उनके लिए प्रटेंवेंट के लिए समोसा पकोड़े तो लाओगे वह सब खर्चा है इसके अलावा और भी पानी की पानी मगवाया बहार से आजकल तो इन का खर्चा है मास्क का खर्चा आए चोटे-चोटे खर्चे बहुत अगर यह उसको को बोलते हैं चोटे-चोटे-चोटे के जादा होती है लेकिन amount कम होता है, इनको एक अलग book में maintain किया जाता है, इस book को बोलते हैं, patty cash अब बड़ी companies में क्या होता है, जो head cashier है, head cashier, वो assess करता है, या analyze करता है, या identify करता है, कि हमारे office में एक महीने में usually कितना खर्चा हो जाता है, ऐसे चोटे expenses को लेकि, जिसमें convenience charges है, entertainment है, पानी का है, stationary है, speed post है, कितना खर्चा हो जाता है, for example, 5000 रुपीज हो जाता है, तो वो क्या करता है, एक patty cashier को रख लेता है, एक patty cashier, जो report करेगा head cashier को, उसको वो patty cashier को, for example, 5000 रुपीज दे जाता है, महिने में दिया, आप मान लिजे, 1st April को दिया, 1st April को दिया, 5000 रुपीज ये कहा, भई, ये पैटी cash, ये छोटे-छोटे जो खर्चे हैं, ये तुम इन 5000 रुपर में से करो, महिने के आखिर में, जो भी पोजिशन हो, वो मुझे बताना, अब ये जो पैटी-कैशर है, ये जितने भी छोटे खर्चे हो रहे हैं, उनको अगेंस्ट वाउचर, वाउचर मेंस ऐसे नहीं क्लिक के देदेगा, जि मैंने खर्चा कर दिया इतना, ये नहीं, अगर उसने म के आया है, या वाल क्लॉक्स के लिए सेल लेके आया है, तो बिल्ट तो प्रोड्यूस करेगा, तो एक पैटी-कैश वाउचर बनेगा, उस वाउचर के और उस वाउचर पे सीरल नमबर होगा, मन्त में माल लिए वाउचर नमबर 1,2,3,4,5 इसको बोलते हैं पैटी-कैश वाउचर, हर वाउचर पे सीरल नमबर डालेगा, उसकी एंट्री करेगा, फिर देखेगा महीने में मेरे 25 वाउचर, 40 वाउचर बन गए हैं, अब उनका खर्चे का टोटल करेगा, फॉर अग्जामपल उसका एक्सपैंस हुआ 4,000 रुपीज, अब उसके पास दिये तो 5,000 रुपीज थे, इत मींस, 1,000 रुपीज बचा है, तो क्या करेगा, वो 1,000 रुपीज यहां क्या दिखाएगा, बैलन्स, सीडी, ऐसे दिखाता है, कैश बुक में ऐसे करना तो करते हैं, और कौन सी डेट को दिखाएगा, 30 अपरेल को, और यहां पर लिख देगा, वो 5,000 र रुपीज अबलेबल थे ना, तो 1,000 रुपे तो उसके पास थे, अब उसको 4,000 रुपीज जो है, यह में कैशर जो है, यह 4,000 रुपीज इसको रियंबर्स करेगा, कि 4,000 रुपीज रियंबस करेगा तो उसको फिर्ट से फाउजन रुपीज हो जाएंगे है ना तो इस सिस्टम को बोलते हैं इंप्रेस्ट सिस्टम हर महीने उसका 5,000 रुपीज का इंप्रेस्ट है महीने के लिए दिया था प्रपोस्ता है एक महीने किसी महीने में ज्यादा खर्च हो गया तो वह 15 दिन बाद वो फिर्टे रिंवर्ड़ मेंट कर लेगा अगर मान लिजिए 15 तारिक को उसके 4,500 खर्च हो जाते हैं तो वह 4,500 ले ले लेगा उसके पास फिर्ट से 5,000 हो जाए यह है कि main cashier पर burden नहीं पड़ा इन petty expenses को लेकर और फिर cash book के अंदर छोटी-छोटी entries नहीं करने को मिलेगी उसमें सरफ से एक entry की जाएगी petty cash expenses, petty cash expenses of the month, महा लेज़े अप्रेल के महीने के हम कर रहे हैं अप्रेल के महीने के petty cash expenses वो लिख देए 4000 जो यहां पर 4000 एक entry में काम हो गया लेकिन जो petty cashier है वो सारी entries का record रखेगा 4000 जो उसमें expenses किये हैं इसमें चाहें पांच वाउचर हो चाहें पंदरह हो चाहें 200 उसका record रखेगा तो इस system को बोलते हैं impress system अब हम देखते हैं पैटी cash book के कितने टाइप्स होते हैं पैटी cash books के युजरी दो टाइप्स होते हैं मैं पहले इसको रब कर देता हूं है टाइपस ओफ पैटी cash book PCB लिख दिया है मैं वन इस सिंपल कैश बुक सिंपल पैटी कैश बुक स्वरी कि देख देख दिया है और अनदर एज आनलेटिकल पैटी कैश बुक सिंपल कैश बुक जो है सिंपल पैटी कैश बुक यह लिए अग्जेक्टली कैश बुक की तरह हैं जयसे हम कैश बुक बनाते हैं उसी तरह से simple patty cashbook है means आपने एक side में receipt हो गई और इस side में payments हो गई फरक सरफ से इतना है कि cashbook में major खर्चे भी आते हैं यहां पर सरफ से आपके छोटे खर्च आएंगे small amounts के खर्च आएंगे रिसिप्ट्स आपने यहां लिख दिया 5000 रुपीज और आप खर्चों की डिटेल डालते रहे हैं माल लेज़े convince convince पांसो रुपया स्टेश्टेश्टनरी कि सो रुपया और क्या हो सकता है एंटर्टेइन्मेंट पांसो रुपया और ट्रांस्पोर्ट पोस्टेश्ट दोसो रुपया सो रुपया इस तरह से मेंटेन होगी यह सिंपल पैटी कैश बुक कि क्या है तो 5000 रुपीज कैश बुक की बन गई ना पर कैश बुक भी तो ऐसे बनती थी रिसेप साइड और पेइमेंट साइड तो 5000 रुपीज यहां हो गए यहां पर आ गया सब 4000 था यहां पर भी 5000 लिखेंगे और बैलन्स लिख देंगे यहां पर सीडी करके तो यह है पहले हम इसका एक नुमेरिकल ले लेते हैं वैसे तो मैंने आपको बता दिया यह इसी तरह कि यह फिर भी चलिए फोर यूर कन्विनियंस हम एक नुमेरिकल करते हैं और उसके बाद हम अनेलेटिकल पैटिक केश बुक को भी आज ही करेंगे वेलकम बैक इस्ट्रेंट्स यह मैंने थोड़ी सी ट्रांजक्शन लेके आया हूं आप लोगों के रेफरेंस के लिए सिंपल पैटी कैश बुक के ऊपर एक जल्दी से हम इसका छोटा सा इलस्ट्रेशन कर लेते हैं ऐसी ही ट्रांजक्शन होती है बहुत इसी है आप एक दफ़े बस करोगे समझ जाओगे इसका फॉर्मेट देख लो सिंपल कैश बुक का अमाउंट रिसीव जैसे कैश बुक में देट को दो होता है मिएमिक हमारा जो भी हमने 4 अमांट रसीव त से आया है लेजर फॉलियों फोल्यoin नंबर कैश्बुक नंबर कैस्ज बुट्ट की केश्ट बुक से ही अटेस्ट जहीं जितनी भी कैश्ट जो कि ऑने अटेस्ट होती है फिर डेट आगे हैं किस बेट को खर्चा हुआ है किस डेट को आपने पेमेट करीए पर्टिकुलास मतला है टाइप आफ एक्सपेंसेज फिर वाउचर नमबर जरूर डालना है इसमें मैंने बुला हर अक्सपेंस पे वाउचर नमबर पड़ेगा और कितने रुपे का मांट पीक है तो सबसे पहले हम इस ट्रांजक्शन को पढ़ते हैं एपरेल ट्원이 की सारी ट्रांजक्शन सांग्षान हैं पहली ट्रांजक्शन है रूपी रिसीव रूपीज 5 फाईव थाउजन फायजाद वामचे वाउच से आपको पांच सब्रूपे चीफ पैटी एक्सेंस के लिए तो आप यहां पर लिख देंगे कैसे लिखते हैं एक ही कॉलम में इसमें पर्टिकुलर्स दो कॉलम नहीं है जैसे कैश्बूक में दोनों साइड आप लिख सकते हैं यहां पर एक ही साइड लिखना है तू बैलंस बीडी आपको मिला है यह 5000 रुपीज पिछले महिने से केरी फारवड हुआ है या नया भी लिया है तो आपने 5000 रुपीज लिख दिया डेट डाल दी अप्रेल फरस्ट ठीक है आगे मैंने डेट्स नहीं डाली है डेट्स तो आपको सिर्व समझाने के लिए है यह फिर नेक्स एंट्री देखिए पेड फॉर पोस्टेज 500 रुपीज अब इसी पर्ट्रुक्लर के नीचे हम चलेंगे अब तू की जगे हम बाई लिखेंगे बाई पोस्टेज लिग दिया हमने 500 रुपीज अब पेमेंट साइड यहां पे 500 रुपे हमने लिख दिया और इसका वाउचर नंबर हमने डाल दिया वन क्लियर है दूसरी एंट्री ले लिजे डेट मा लिजे दो अपरें दूसरी एंट्री ले लिजे पेड कन्वेंस चार्जिस 350 तो अब आप लिख देंगे बाइक कन्वेंस चार्जिस कन्वेंस चार्जिस वाउचर नंबर दो और 350 रुपे का है चोटा चोटा लिखना पड़ता है स्टुडेंट इसमें एंट्री बहुत जादा होती है तो आपका एक पेस पे नहीं आएगा डेट कुछ भी डाल सकते हैं आप पचेज स्टेशनरी रुपीज 1,000 वाई इसके नीचे एज इस लिखते चलिए बाइ स्टेशनरी चार्जिस कितने की है ठर्ड वाउचर नमबर 1,000 रुपे की ठीख है सिंपल है नपेट तो क्लीन ओफिस प्रिमाइस ओफिस को सफाई करवाई चावी यह 250 रुपे आभ यह उफिस प्रिमाइस तो लिखो गए नहीं क्लीन ओफिस प्र्माइस निसलेनियस ओफिस अक्पैंसे लिग दी वाउचर नमबर चार और कितने का था 250 रुपए का था हमने 250 रुपए रिली है आगे चलते हैं पेज कार्टेज रुपीज 400 भाई कार्टेज या ट्रांसपोर्ट लिए कार्टेज लिए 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 वाउचर नमबर फाइब फॉर हंडर्ड लास्ट एंट्री पेड टेलीफोन बिल्स वन थाउजन रुपीज प्लस सीजी एसटी एसजी एसटी शीएसटी सिक्स परसंट सीजी एसटी एसटी को मैं जरूरू लेका हूंगा जीएसटी कंसेप्ट को आपने बाई टेलीफोन लिखा वैसे यह कुछ नहीं है इसमें बाई सीजी एसटी शीएसटी एक सिक्स परसंट में साट्रूपया और साट रूपया यह यह भी वाउचर नंबर सिक्स आएगा और एसजी एसटी में लिक लो अशेक्स नंबर वाउचर 60 रूपीज की कैंट इतना क्लियर है अब हम इसका टोटल करते हैं यह आ रहा है 3620 3620 अई होप आप देख सक रहे होंगे तो हमारे पास बैलन्स कितना था 5000 रुपीज था 5000 में से 3620 खर्च हो गए है तो बैलन्स कितना बचा 1380 रुपीज बैलन्स बचा हमारे पास क्लियर है यहां आजाएगा हमारा 30 तारीक की डेट में 30 अपरेल की डेट में बैलन्स सीडी कितना है 1360 रुपीज और यह बैलन्स जो है 1 में में हमारा कैरी फारवार्ड हो जाएगा क्या लिखेंगे हम इसमें बैलन्स बी डी और 1380 1380 तो यह था चोटा सा एक एक अग्जामपल सिंपल कैश बुक को लेकर स्टुनेंट्स आपको समझ में आगया होगा इसमें कुछ ऐसा टिपिकल नहीं है जो ना समझ में आए आपने सरफ से एंट्री वाइस करते चलना है देटवाइस करना हैं वाउचर नमबर डाला है अमाउंट डाला है और माइनस कर देना है अमाउंट रसीव्ड में से तोटल अमाउंट पेड़ और जो बैलन्स बचेगा वहग नेक्स्ट समझा और उसके उपर हमने एक नुमेरिकल भी किया दूसरी टाइप है एनलेटिकल पैटी कैश्बुक एनलेटिकल पैटी कैश्बुक का मैंने फॉर्मेट बनाया है इसमें जो थोड़े बाद चेंजेस हैं वो आप देखिए इसके अंदर जो रिसिप साइड है यह तो पहले की कैटेगरीज बना लेते हैं ट्रांस्पोरडेशन की entertainment की पोस्टेजशन स्टाफ की कि miscellaneous की वेजिस की किसी की भी आप expenses की जो रेग्लरली यूज हु रहे हैं एक्सपेंस के हम categories बना लेते हैं वो उनको यहां पर लिखते हैं तो हमें यहां पर space भहत जाधा चोड़ना पड़ता है और यह total payments तो साथ साथ चलेंगी यह पर्टिकुलर्स एक ही पर्टिकुलर होता है लेफ्ट साइड के लिए भी और राइट साइड के लिए भी तो अब हम एक इलस्टेशन लेते हैं टी एस ग्रेवाल की बुक से है यह इलस्टेशन नमबर 15 10.33 पेज पे 10.33 पेज पे अगर आपके पर बुक है तो आप देख लो तो नहीं तो मैं आप उसको इसका स्क्रीन चॉट लगा के दूँगा एज़ी है बहुत अच्छी इस लिए इसमें सारे पॉइंट्स आपके क्लियर हो जाएंगे इस्टुडेंट एक चीज में और आपको बता हूँ अगर आपके अग्जाम में आता है प्रिट्र पैटी कैश भूक तो आपने कहा हैें आइनेलीटिकल पैटिक केषबोक बनानी है, सिम्पल पैटिक केषबुक नहीं बनानी क्योंकि यही पैटिक केषबूक हर ओगन देशन में सफॉलोग ही जाती है, तो अब हम इलीस्टिशन को पढ़ते हैं इस्टेशन में लिखा वा है Prepare an analytical patty cash book on the impress system from the following 2018 के January की सारी transaction है January 1 की transaction है Received Rs. 10,000 for patty cash सबसे पहले 10,000 रुपया receive हुआ है तो हमने 10,000 रुपीज हमने लिख दिये receipt side में, debit side में अब date है January की first, 2018 students space का इसमें बहुत धियान रखेगा ये तो खैर board है आपके register में आपकी copy पे भी space की problem आएगी तो आपको space इसमें तोड़ा सा छोटा छोटा करके लिखना पड़ेगा तो यहाँ पे भी मैं छोटा लिखूंगा क्योंकि पूरा question इस पर कोशिश करेंगे इस पर आ जाए ठीक है आगे चलते है इसमें क्या है voucher number इसमें voucher नहीं आएगा क्योंकि ये तो आपने receive किया है ठीक है कहां से receive किया आपको cash मिला है तो two cash accounts voucher नंबर कभी आएगा जब आपने expense किया उसी के ऊपर का voucher नंबर डालो कि यहां पर कोई voucher नहीं आएगा पेमेंट है नहीं यह साइड खाली रहेगी आगे चलते हैं second january की rate है paid bus fare 50 rupees 50 रुपया bus fare पे किया है तो अब आएगा buy जो जो expenses हमने यहां लिखने है उसको buy से और जो receipt side में लिखना है उसको two से buy bus fare है तो bus fare लिखने की बेजाए हम conveyance लिख देते हैं अगर किसी ने auto लिया taxi लिया तो वो सब conveyance में चार्ज हो जाएगा buy conveyance conveyance account है second january कितना है 50 रुपीज तो हमने यहां पे लिख दिया 50 रुपया अब यहां पे account खोलना पड़ेगा एक हमने account खोल लिया convince charges ठीक है convince खोल लिया यहां पे हमने लिख दिया 50 रुपया अब convince में अगर और भी कोई आते है है transaction तो हम इसी के अंडर में लिखेंगे इस analytical petty cash book का सबसे बड़ा फायदा यह है कि at the end of the month हम total expenses को बाइफरिकेट कर सकते हैं कि conveyance में इतना लगा wages में इतना लगा postage stamp में इतना लगा हर expenses को हम अलग से define कर सकते हैं जो कि हम simple petty cash book में नहीं कर सकते थे कर दो हुआ है कि अगा है कि सेकंड जन्वरी की डेट में यह पेड कार्टेस 250 रूपीज इस सेकंड जन्वरी की डेट में यह बाइं कार्टेस 250 यह तो total payment है यहां तो आएगा ही आएगा अब यहां पर बाइफरकेशन हो जाएगा conveys था अब यहां कार्टेस कोल लेते हैं हम एक कार्टेस कोल लिया कार्टेस के नीचे लिख दीजे 250 रूपीज असान है सरफ से concentration की जरूवत है आप अराम से कर लोगे थर्ड जन्वरी पेड टू पोस्टेज 500 रूपीज अब बाइफ पोस्टेज थर्ड जन्वरी पांससो रूपया पोस्टेज भी खोल लेजेए कोशिश करना है पांच याव छे तो खोलने ही खोलने है आपने फाइव और सिक्स खोलने है और हर आइटम का अलग से भी नहीं खोलते चले आना है कि दस पंदरा बन जाए यहां पर पोस्टेज पोस्टेज के नीचे हमने लिख दिया फाइव है नेक्स्ट ट्रांसक्शन लेते हैं थर्ड जन्वरी की डेट में है पेड वेजिस फार कैजवल लेबर 600 रुपीज वेजिस दिया यह भी हमें खोलना पड़ेगा वेजिस बाइवेजिस थर्ड की डेट है 600 रुपीज एक वेजिस खोल लेते हैं 600 रुपीज हमने इसमें डिख दिया कोई दिक्कत नहीं आना है चलिए और आगे चलते हैं 4th January की है ट्रांजक्शन पेड़ फॉर स्टेशनरी रुपीज 400 प्लस सीजी एस्टे एस्ट एस्टेशनरी पर दिये हैं तो हमने स्टेशनरी का नहीं खुला बना तो एक स्टेशनरी का और खोल लिजिए कि स्टेशनरी कि बाई कि स्टेशनरी चार स्टेशनारी ! चार जाउनरी की देट है 400 ड्रुपे हमने यहां दिये 400 ड्रुपे हमने यहां पे दे ढ़र इस पे cg st और sg st ही दिया वह है तो हमने ब्रचसेज सकी टाइम पर किया करते हैं by ИН्पूट कि और by is esf कि और 500 पे 6% 24 रुपीस 24 रुपीस यहां तो सारे आप लिखोगे लिखोगे यहां अब उसको बाफरकेट कर दो अब इसको खोल लिजे एक अलग से cgst input cgst input cgst और यहां पर एक ले लिजे input cgst ठीक है input यह दोनों तो ज़रूरी खुलेंगे अगर जीएस्ट दिया वहाएं तो क्योंकि इसका बाफरकेशन अलग होगा 24 रुपीस और 24 रुपीस चलिए चलिए और आगे चलते हैं पेड ऑटो चार्जिस चार जन्वरी को है ऑटो चार्जिस है 200 रुपीस और चार्जिस दिया है तो बाई हमने कन्वेंस हमने खोला वायक अकाउंट बाई कन्वेंस अकाउंट चार जन्वरी ये भी चार का था कितने 200 रुपए तो कन्वेंस के नीचे में हम लिख देंगे 200 रुपीस और आगे चलिए पांच जन्वरी की डेट में पेड फॉर रिपेयर ऑफ चेयर्स पंदरा सौ रुपे चेयर्स को ओफिस की चेयर्स को रिपेयर किया पंदरा सौ रुपे बाई भाइब क्लिए क्या लिखेंगे इस में रिपेयर एक्स खेया है जो कभी कभी होता है ठीक है ऊफिस की चेयर साल बार में शेलवग स्क्राब होंगर उसको रिपएर की तो हम मिस्लेनियस को तिदो संड्री भी वोला जाता है कि संट्रीज ठीक है ध्यान रखेंगे या तो आब मिस्लेनियस और उफिस अग्सपेंज को लिजे या संड्रीज लिख लिजे एक ही बात है बाइद मिस्लेनियस ओफिस अग्सपेंज कितना है 1500 रुपीज हमने यहां पे लिख दिया है ठीक है और आके चलते हैं पांच जन्वरी की डेट में चलते हैं पेड बस फेर रुपीज हंड्रड तो बस फेर पेड लिए है यह भी चार की डेट में था अब पांच की डेट में आ जाईए बाय बस by convention charges sorry इस बाइक अन्यज़ सो रुपे दिया है और अमने सो रुपे लिग दिया है लेकिए मिसलेनियस में यहां पर हमने नहीं लिखा है मिसलेनियस में यहां पर भी आएगा इस कॉलम में तो सारे आएंगे न उधर आप बाइफ रिकेशन का रिए चलिए और चलते हैं आगे पेड़ कार्टेज फिर से कार्टेज पेकी है 400 रुपीज पांस तारीक की डेट हमने ले ली बाई कार्टेज चार्ज चोटा चोटा लिखना पड़ेगा स्टुडेंट को कि काफी काफी एंट्रीज हैं बाई कार्टेज 400 कार्टेज में हमने 400 लिख दिया असान है ना चलिए और चलते हैं आगे जनवरी सिक्स पेड फॉर पोस्टेज साथ सो पोस्टेज चार्ज दिया है साथ सो रुपया का और बाई छे जनवरी की डेट बाई पोस्टेज 700 रुपीज और इसका बाई फिरक्रेशन में आ गया हमारा यहां पर पोस्टेज खुला गाई 700 रुपीज ठीक है और आगे चलिए पेड फॉर कन्वेंस चार्जिस 300 रुपीज छे जनवरी की डेट ठीक है बाई बाई कन्वेंस चार्जिस 300 रुपीज कन्वेंस चार्जिस का यह रहां 300 रुपीज में हमें डाल दिया पेड कार्टेश फिर से 300 रुपीज 6 इसी तरह के एक्सपेंसेज होते हैं स्टुडेंट्स पैटी कैश में बाई कार्टेश 300 रुपीज और कार्टेश है हमारा यह ठीक है पेड़ फॉर स्टेशनरी 200 प्लस सीजी एस्टी एस्टी 6 परसंट छे तारीक की डेटी चल रही है कि बाई स्टेशनरी अकाउंट 200 रुपीज 200 हमने स्टेशनरी का यहां पर हमने खोला है यह आगया 200 रुपीज इसमें इसटी और एस्टी भी पेड़ किया 6 परसंट तो हमारा आगा बाई इंपुट सीजी एस्ट यह लिखना नहीं भूलिएगा इंपुट सीजी एस्टी इंपुट एस्जी एस्टी छे तरीक की डेट में यह एं शिक्स परसंट हो गया ट्वेल रुपीज 12 रुपीज और यह दोनों अकाउंट हमने खोले वे हैं 12 रुपीज और 12 रुपीज नेक्स्ट एंट्री लेते हैं स्टुएं शिक्स जन्वरी की है पेड़ फर रिफ्रेश्मेंट टू कस्टमर्स पांसतो रुपे कस्टमर्स आए हैं उनको चाय पाने पिलाई है तो मिसले अब इसका टोटल करेंगे इसका ही नहीं करेंगे बलके इन सब का हम टोटल करेंगे और जो यह टोटल आएगा वो इन सब के बाइफरकेशन के टोटल के बराबर आना चलिए तो आप इस साइट का टोटल करोगे तो यह टोटल है स्टुडेंट शिक्स आउजन सेवन्टी टू रुपीज और हमको 10,000 रुपीज मिले रहे हैं है न हमें 10,000 रुपीज मिले हैं और 6,072 रुपीज हमने खर्च कियें और आप इंडिजियल एक्सपेंस पे निकाल लिजिए अब देखे कितनी आसानी से हमने बता दिया कोई पूशे कि आपने चार्ज में कितने पैसे एक महीने में हम कहँए जी छेसो पचास रुपे दियां काटेस किसने दियां नाइन फिफ्ट नौसो पचास रुपे दियां जी और ट्वज़न्ड रुपीज पोस्टेस का लगा और 600 वेजिज में दियें और मिसलेने सट्पेंसेज भी हुए है स्टेशनरी के हमने 600 दियें और मिसलेनियस हुए है 2000 के और इसमें CGST और SGST हमने 36-36 रुपीज दिया है बस यह हो गया काम हमारा अब कितना पैसा हमारा बचा हमारा 10,000 दिया वादा इसमें से हम यहां पे लिखेंगे 10,000 आई होप कि आप देख पा रहे हूं और बाए बैलन्स सीडी 3928 तो हमारा बैलन्स जन्वरी के महिने में 3928 इंप्रस्ट में बच गया है यह हम क्या करेंगे अगले महिने के परवरी के महिने में इसको यूज करेंगे और 6072 रुपीस का रियम्बस्मेंट ले लेंगे हेड कैशर से तो आपने क्या किया यहां पर यह तो यहां क्लोज हो गया अब 3928 हमारा पुराना बैलन्स है और रियम्बस्मेंट मिल गया 6072 का यह अब फैबरी में लोगे फैबरी में यह भी फैबरी में यह आ जाएगा टू बैलन्स बीडी और यहां फिर से आएगा टू कैश अकाउंट अब बताईए कोई दिक्कत हो तो इसमें 6072 रूपीज हमें चाहिए फैबरी के माहिने में 3928 रूपय हमारे पास है जिससे की हमारे पास फैबरी में खर्ज करने के लिए फिर से 10,000 रूपीज हो जाएगा तो यह है बोलते हैं इसको इंप्रस्ट सिस्टम अनेलिटिकल पैटी कैश बुक ही सबसे दादा प्रिफर्ड के पैटी कैश बुक रहती है तो असान है इसकी एक दफ़ एक दो दफ़े आप प्रैक्टिस कर लिए आ जाएगा आपको तो आज के वीडियो में स्टुएंट्स इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम स्पेशल परपस बुक सेकिंड लेके चलेंगे जो आपका टीएस गरिवाल की बुक में चैप्टर नंबर 11 है अब प्रैक्टिस करते रहिए और हमारे नेक्स्ट वीडियो का अधार करिए तब तक के लिए Thank you very much